Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं क्लास सिक्स के क्वेश्चन आंसर, जिसमें हमने चैप्टर नंबर सेवन के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट किए थे। 56 क्वेश्चन हमने complete कर लिए थे। चैप्टर आपका जल संसाधन एवं संरक्षण का है और आज आपका ये चैप्टर complete हो जाएगा। देखिए, आपके जो सिक्स क्लास है उसमें कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो कि बहुत ही छोटे हैं, उनसे कम ही प्रश्न निकल कर आए हैं। अब ये जो चैप्टर है जल संसाधन एवं संरक्षण, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से प्रश्न जो है वो हर बार पूछा ही जाता है, नदियों से संबंधित, परियोजनाओं से संबंधित। और ये चैप्टर जो है थोड़ा सा बड़ा भी बना है और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन निकल कर आए हैं। तो चलिए, हम लोगों ने नदी घाटी परियोजनाएँ जो Rajasthan में है प्रमुख, वो हमने पढ़ ली थी। चंबल परियोजना, माही बजाज सागर परियोजना, बीसलपुर परियोजना, सरदार सरोवर परियोजना। तो उसके आगे का हम पढ़ते हैं, क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आप लोगों ने चैप्टर पढ़ लिया है और जिसको मैं बार-बार बोलती हूँ, चैप्टर पढ़िए और उसके बाद यहाँ पर आंसर लगाइए। जवाई बांध कहाँ स्थित है? जवाई बांध जिस पर जवाई परियोजना स्थित है, तो यह बांध स्थित है पाली जिले में। ठीक है, याद रखना है, इस पर जवाई परियोजना स्थित है। सोम कमला अंबा परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो सोम कमला अंबा परियोजना का संबंध है डूंगरपुर जिले से और यह परियोजना सोम नदी पर स्थित है। मानसी वाकल परियोजना का संबंध किस जिले से है? मानसी वाकल परियोजना का संबंध है उदयपुर जिले से। तो ये छोटी-छोटी परियोजनाएँ हैं, इनको याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ ली जाएंगी। जाखम परियोजना से संबंधित संबंध किससे है? जाखम परियोजना का संबंध है जाखम नदी से, जो कहाँ है? प्रतापगढ़ जिले में। तो यहाँ देखिए दो क्वेश्चन बनते हैं। जाखम परियोजना कौन सी नदी पर? जाखम नदी पर स्थित है। जाखम नदी कहाँ? प्रतापगढ़ में। अगला देखिए 61 क्वेश्चन, परंपरागत जल स्रोत हैं। परंपरागत जल स्रोत कौन-कौन से हैं? कुआं है, बावड़ी है, जौहड़ है, टांका है और खड़ीन है। तो जब हम geography पढ़ेंगे तो वहां हम जानेंगे कि ये जौहड़ क्या होता है, टांका क्या होता है, खंडीन क्या होता है। तो जो Rajasthan के स्टूडेंट हैं उन्हें तो पता ही है और जो अदर स्टेट के हैं उन्हें नहीं पता होता है कि ये जौहड़ क्या होता है, खंडीन क्या होता है। ठीक है, तो वहां पर हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो आप तो बस ये नाम याद रखिए। पूछा जा सकता है एग्जाम में कि इनमें से परंपरागत जल स्रोत कौन सा नहीं है, तो वहां पर एक कोई और नाम दे दिया जाएगा और आपसे पूछ लिया जाएगा। तो कुआं, बावड़ी, जौहर, टांका, खडीन, ये सब क्या हैं? परंपरागत जल स्रोत हैं।
अगला देखिए, गोवर्धन सागर और रंग सागर झील किस जिले में स्थित है? यह उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, जना सागर और स्वरूप सागर झील किस जिले में है? तो यह भी उदयपुर जिले में है। क्वेश्चन 64 है, गोमती नदी पर बाँध बनाकर किस झील का निर्माण किया गया था? गोमती नदी पर बाँध बनाकर किस झील का निर्माण किया गया था? तो देखिए, जयसमंद झील का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जयसमंद झील का निर्माण किसने करवाया था? तो नाम से ही स्पष्ट है कि जय सिंह ने जयसमंद झील का निर्माण करवाया था सोलह से सोलह ईस्वी में गोमती नदी पर। तो यह विश्व की सबसे बड़ी निर्मित झील है मीठे पानी की, ठीक है, मानव निर्मित झील है मीठे पानी की। विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील कौन सी है? मैंने आपको बताया जयसमंद झील, जो कि विश्व में सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की झील है। जोधपुर की प्रमुख झीलें कौन सी हैं? जोधपुर की झीलें हैं बालसमंद झील, कायलाना झील और उम्मेद सागर झील। अगला देखिए, जैसलमेर में स्थित झील का क्या नाम है? जैसलमेर में स्थित झील है, उसका नाम है गणीसर झील। नेक्स्ट है गैप सागर झील। गैप सागर झील Rajasthan के किस जिले में स्थित है? गैप सागर झील Rajasthan के किस जिले में है? तो यहाँ पर ग के ऊपर एक ही मात्रा आएगी, यह डूंगरपुर जिले में स्थित है। अगला है राजसमंद झील के उत्तरी भाग को क्या कहा जाता है? राजसमंद झील के उत्तरी भाग को क्या कहते हैं? नौ चौकी कहते हैं। तो राजसमंद झील जो कि राज सिंह से संबंधित है और जयसमंद झील जय सिंह से संबंधित है। आनंद सागर झील Rajasthan के किस जिले में स्थित है? यह अजमेर में स्थित है और अर्णोराज के द्वारा ये निर्मित करवाई गई थी। नेक्स्ट देखिए 72 क्वेश्चन, कोलायत झील Rajasthan के किस जिले में स्थित है? कोलायत झील Rajasthan के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर है बीकानेर में स्थित है। सिलीसेढ़ झील Rajasthan के किस जिले में है? सिलीसेढ़ झील कहाँ है? तो यह झील जो है Rajasthan में अलवर जिले में स्थित है। वर्तमान में जल संरक्षण की कौन सी विधि प्रचलित है? वर्तमान में जल संरक्षण की, जल को बचाने की कौन सी विधि जो है प्रचलित है? तो यह रूफ टॉप जल संचय और वाटर हार्वेस्टिंग विधि जो है वर्तमान में प्रचलन में है।
तो देखिए रूफ टॉप जो विधि है ये कैसी है, इसमें घर की जो छत होती है वहाँ पर से पानी जो है इस तरीके से वर्षा के जल को घर के नीचे जो कुआँ बना दिया जाता है उसमें इकट्ठा कर लिया जाता है। और वहीं वाटर हार्वेस्टिंग जो टेक्निक है वो क्या होती है, इसमें वर्षा का जो वेस्ट पानी जो बह रहा होता है उसको क्या कर लिया जाता है, भूमिगत कर लिया जाता है। ठीक है, वहाँ पर कुएँ में इकट्ठा करते हैं और यहाँ वाटर हार्वेस्टिंग में भूमिगत कर लिया जाता है। वाटर हार्वेस्टिंग से क्या अभिप्राय है, वर्षा का जो वेस्ट पानी होता है उसको क्या करते हैं, भूमिगत करके इकट्ठा कर लेते हैं। तो चलिए ये चैप्टर होता है आपका complete. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.